Hello dear students, finally एक मीटिंग हुई है मिस्टर Ramesh Pokhriyal Nishank जी की सभी राज्यों के शिक्षा सचिवों के साथ में, और इस मीटिंग में अभी भी कोई कैंसिलेशन को लेकर, ट्वेल्थ क्लास की एग्जाम को कैंसिल करने को लेकर कोई भी डिस्कशन नहीं हुआ है। और ये सिर्फ सीबीएसई ट्वेल्थ सीबीएसई की बात नहीं कर रहे हैं हम, ये सभी राज्यों की ट्वेल्थ की बात की जा रही है, क्योंकि अलग-अलग राज्यों में अभी भी स्थिति गंभीर बनी हुई है। तो सभी राज्य असमंजस में हैं या टेंशन में है कि हम एग्जाम करवाएं या नहीं करवाएं। तो अभी भी इस चीज़ को लेकर डिस्कशन नहीं हो पाया है कि एग्जाम कैंसिल होगी या नहीं होगी। जल्दी इसके ऊपर फैसला हमको देखने को मिलेगा। एक प्रॉब्लम जो बच्चों को सबसे ज्यादा परेशान कर रही है वो ये है कि ये एग्जाम आखिर कब होगी। ट्वेल्थ क्लास की एग्जाम बच्चों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होती है, क्योंकि इसी से उसके आ, उनके आगे का फ्यूचर जुड़ा होता है। अलग-अलग यूनिवर्सिटीज में एडमिशन लेना, अगर कोई स्टूडेंट फॉरेन कंट्री में एडमिशन लेना चाहता है तो वहां पे एडमिशन लेना, ये बहुत सारी चीजें रहती है जो बच्चों को ध्यान रखनी रहती है। अगर ये एग्जाम टाइम पे नहीं होती है और फॉरेन कोई यूनिवर्सिटी है वहां पे एडमिशन क्लोज हो जाते हैं तो ये स्टूडेंट को बहुत इफेक्ट कर सकता है। तो यहाँ पे हम प्रे करेंगे बच्चों के लिए कि वो भी आपका सोचना है ट्वेल्थ क्लास के एग्जाम के लिए, प्लीज़ उसे जल्दी से जल्दी डिस्क्लोज कीजिए ताकि बच्चे इस ट्वेल्थ क्लास की जो एग्जाम की टेंशन है उससे बाहर निकल सकें। तो थैंक यू सो मच बच्चों ये वीडियो देखने के लिए। हमें प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए ताकि हम और भी ऐसे वीडियो आपके लिए लाते रहें और भी ऐसी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आपके लिए लाते रहें। Thank you so much everyone for watching this video.